Hello friends, welcome to my channel. तो पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि जो एचपीयू का जो यूजी का रिज़ल्ट है वो आ गया है, वो स्टूडेंट यूनिवर्सिटी की साइट पे जाके चेक कर सकते हैं। तो मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी कि आप कैसे रिज़ल्ट चेक करें और ये वीडियो आपको फुल डिटेल में मिल जाएगी। इसमें पूरा रिज़ल्ट से सारी इंफॉर्मेशन कि रिज़ल्ट ग्रेड का मतलब क्या है या जो भी स्टार आए हैं उनका मतलब क्या है, पूरा डिटेल में आपको बता दूंगी। ठीक है, तो सबसे पहले आपने क्या करना है, एचपीयू की साइट पे जाना है। वहाँ पे स्टूडेंट पोर्टल पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपने जो है वो अंडर ग्रेजुएट पे क्लिक करना है, स्नातकीय पे। उसके बाद आपने आईडी और उसका पासवर्ड डाल के साइन इन करना है और वहाँ से रिज़ल्ट कार्ड डाउनलोड कर लेना है। जैसे ही आप रिज़ल्ट कार्ड डाउनलोड करेंगे तो इस तरह से आपका जो है वो रिज़ल्ट आएगा। ठीक है, इसमें देखिए आपके सब्जेक्ट हैं, पेपर नाम है, कैटेगरी है और वो मार्क्स हैं और उसके बाद है आ, ये ग्रेड दिए गए हैं, पॉइंट्स दिए गए हैं। ठीक है, तो मैं आपको देखिए बता देती हूँ। यहाँ पे देखिए ये सारे पॉइंट्स हैं, ये आ, सारे आपके मार्क्स हैं और पासिंग मार्क्स हैं, टोटल मार्क्स हैं। तो ये आपको यहाँ से इस तरह से रिजल्ट कार्ड आएगा। ऊपर आपका नाम, आपका roll number, college name, photo लगा होगा, वो सारे होंगे। ठीक है, तब तो अब मैं आपको बता देती हूँ। देखिए यहाँ पे ए ग्रेड आया है, देखिए ओ ग्रेड है, ए है, फिर उसके बाद हैश स्टार है, स्टार है। इनका मैं मतलब बताऊंगी कि इसका मतलब क्या होता है। ठीक है, और कितने आपको मार्क्स मिले हैं, परसेंटेज कितने हैं किस सब्जेक्ट में। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे 95% से जिनके ज़्यादा है और ग्रेड पॉइंट देखिए 10 है और ग्रेड जो है वो है एस प्लस। इसी तरह यहाँ पे सारे आपको डिटेल में दिए गए हैं, एस का O plus plus, O O, O plus, फिर A plus plus, A, A plus, B plus B, C या एफ। इसमें आपको पूरी डिटेल मिल जाएगी। और मैं आपको बता देती हूँ कि इसका टीई ऊपर आपको पॉइंट दिए हैं, जैसे टीई तो मतलब टर्म एंड एग्जामिनेशन, फिर उसके बाद सीसीए इसकी फुल फॉर्म दी गई है, ग्रेड लेटर, प्रैक्टिकल, ये सारे इसमें ग्रेड पॉइंट हैं, ग्रेड पॉइंट, एवरेज, ये सारे हैं। ठीक है, यहाँ पे आप पूरी डिटेल में देख सकते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे बताया गया है कि ये स्टार का मतलब है CCA of for the subject not enter. ठीक है, और डबल स्टार का मतलब है term and for the subject not enter, मतलब जो एंटर में आपके एग्जाम हुए थे वो एंटर नहीं है। और both TE and CCA not enter, अगर तीन स्टार है आपको। एम प्लस का मतलब है पास विद ग्रेड। ठीक है, उसके बाद है हैश स्टार, तो इसका मतलब प्रैक्टिकल और सीसीए मार्क्स जो है वो आपके एंटर नहीं हुए हैं और हैश का मतलब है practical marks for for the subject not enter, ठीक है। और हैश डबल स्टार का मतलब है प्रैक्टिकल और term and marks not enter. तो जिन स्टूडेंट्स को ये स्टार मिले हैं या हैश मिला है तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। थोड़े दिनों में आप स्टूडेंट्स का जो है वो रिज़ल्ट पूरा आ जाएगा, ठीक है। अगर जिन स्टूडेंट का रिज़ल्ट तब भी नहीं आता है वो मुझे प्लीज़ कमेंट करके बता, मुझसे जितना हो पाएगा मैं ट्राई करूँगी आपकी हेल्प करने की। और प्लीज़ डोंट वरी, टेंशन मत लीजिएगा, सब ठीक हो जाएगा, ठीक है। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching.